हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और अपनी पढ़ाई बहुत ही अच्छे से कर रहे हैं। और आप सभी का क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट से मैं बात करूं तो आप सभी का क्लास टेंथ का रिजल्ट आ चुका है और I hope आप सभी के अच्छे मार्क्स आए हैं। और अब हमें दो साल तक कंटिन्यूसली class 11th and twelfth की बहुत ही अच्छे से केमिस्ट्री की प्रैक्टिस करनी है। सो स्टूडेंट, आप मेरे चैनल पे बने रहिए, मैं आपको बहुत ही ईजी वे से पूरा केमिस्ट्री का जो सिलेबस है वो समझाने की कोशिश करूंगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करते हैं, जिसे हमारे पता है कि हमारे पहले कुछ वीडियोस है और वो वीडियोस मैंने एक्सप्लेनेशन जो है वो इंग्लिश में दिया है और एंड I hope आप सभी को वो टॉपिक्स भी अच्छे से समझ में आ गए हैं। और अगर नहीं आए हैं तो आप मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख कर भेजिए कि आप एक्सप्लेनेशन किस लैंग्वेज में ज़्यादा पसंद करेंगे, मैं वैसे ही वीडियोस बनाऊंगी। ओके, सो इस टॉपिक के, इस चैप्टर के हमने कुछ टॉपिक्स ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं, तो हम पहुंच चुके हैं इस टॉपिक, इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे। और वो लास्ट टॉपिक क्या है? वो लास्ट टॉपिक है filling of electrons, filling of electrons in orbitals. Filling, so हम स्टार्ट करते हैं topic filling of electrons in orbitals. So जैसे हमने पढ़ चुके हैं कि किसी भी एटम में orbitals होते हैं, और orbitals भी कौन-कौन से होते हैं? Orbitals होते हैं हमारे एस, पी, डी, एफ। ये ऑर्बिटल कैसे फॉर्म हुए ये हमने क्वांटम नंबर के बेसिस पे स्टडी कर चुके हैं। तो चलो आज की क्लास में हम फर्स्ट हम ऐसे कुछ रूल्स स्टडी करते हैं, वो रूल्स हमें Electrons को orbitals में फिल करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। और वो रूल्स क्या है, let's see. So first हम रूल स्टडी करते हैं Aufbau's rule. फर्स्ट हम रूल कौन सा स्टडी कर रहे हैं? Aufbau's rule. अब देखो ये Aufbau's rule होता क्या है, इसका मीनिंग क्या है। तो Aufbau's rule क्या हो, क्या होता है, जब आप, आप अगर इसका मीनिंग देखेंगे तो इसका मीनिंग Aufbau's मीन्स क्या होता है, टू बिल्ड। Aufbau's मीन्स क्या हुआ, टू बिल्ड अप। तो अगर आपको Electrons को बिल्डअप करना है उनके प्रॉपर और एटॉमिक orbitals में, तो हम कौन सा रूल यूज कर सकते हैं? हम Aufbau's rule जो है वो यूज कर सकते हैं, या फिर इसको Aufbau's प्रिंसिपल भी कहा जा सकता है। अब देखो ये क्या रूल है, क्या कहता है ये। अब चलो अभी हम देखते हैं, अभी हम हमने वैसे भी हमारे प्रीवियस टॉपिक में भी ये पढ़ा हुआ है। क्या पढ़ा है हमने? हमने पढ़ा है कि भाई एस ऑर्बिटल होता है, पी ऑर्बिटल होता है, डी ऑर्बिटल होता है, एफ ऑर्बिटल होता है। ठीक है, अगर ये एस ऑर्बिटल फर्स्ट शेल का है तो हम इसे कहते हैं वन एस। क्लियर, बहुत ही सिंपल है ये। अगर हमने कहा कि फर्स्ट शेल का अगर एस और सब शेल है तो उसे हम कहेंगे वन एस। अगर ये सेकेंड शेल का सब शेल है तो हम इसे कहते हैं two S. Similarly three S, four S, five S और लास्ट में क्या आ जाता है, सिक्स एस। तो ये सभी जो है ये क्या है, वो orbitals है जिसमें एस, एस सबशेल वाले ऑर्बिटल है डिफरेंट शेल्स के। ओके, अब हम ये देखते हैं कि चलो अब ये वन एस की तरह कितना होते हैं, सिर्फ एक ही ऑर्बिटल होता है, बट सेकेंड शेल में दो ऑर्बिटल्स आते हैं, कौन कौन से, two S and two P. तो मैं यहाँ पर ये ऐसे दिखा देती हूँ, कौन सा है ये, टू पी है, तो थ्री में भी पी आता है, यहाँ फोर में भी पी आता है, फाइव में भी पी आता है और सिक्स में भी पी ऑर्बिटल जो है वो आता है। एंड स्टूडेंट्स हमने ये पढ़ चुके हैं कि क्वांटम नंबर में जो सेकंड क्वांटम नंबर है हमारा, कौन सा क्वांटम नंबर है वो, एल, एजीमुथल क्वांटम नंबर। उस एजीमुथल क्वांटम नंबर के बेसिस पे हम ये डिसाइड करते हैं कि इन सभी शेल्स में जो है सबशेल कौन से प्रेजेंट रहेंगे। ओके, तो चलो अब आते हैं हम थर्ड शेल की तरफ। थर्ड शेल में आता है थ्री डी और यहाँ पर भी आएगा थ्री डी, यहाँ पर भी आएगा थ्री डी और यहाँ पर भी आएगा, सॉरी यहाँ पर होना चाहिए फोर डी, ये हो जाएगा फाइव डी और ये हो जाएगा सिक्स डी। ठीक है, अब चलो अब हमने देख लिया थर्ड शेल देख लिया, फोर्थ शेल देखते हैं। अब फोर्थ शेल में यहाँ आता है फोर एफ, यहाँ आ जाएगा फाइव एफ और यहाँ आता है सिक्स एफ। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है ये क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई एस पी डी एफ के बाद में और भी कोई सबशेल्स होते हैं क्या? तो जी हाँ, सबशेल्स होते हैं और वो सबशेल्स कौन से? वो सबशेल्स है जी और एच। बट अभी तक ऐसे Electrons को जब अपन फिल करने जाते हैं तब जी और एच तक हम पहुंचते ही नहीं है और इसीलिए स्पेसिफिकली हम कितने सबशेल्स का स्टडी कर रहे हैं, S P D F specifically four subshells का यूज कर रहे हैं। तो चलो देखो अब Electrons कैसे भरे जाते हैं। तो अब हमें पता है कि सबसे पहले और ईच ऑर्बिटल, पहले ये भी समझ लो कि एस ऑर्बिटल की मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, टू Electrons, ठीक है, और पी ऑर्बिटल की मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, पी ऑर्बिटल की सिक्स Electrons, डी ऑर्बिटल की maximum capacity ten electron, F orbital की मैक्सिमम कैपेसिटी फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। ये ये और भी कॉन्सेप्ट में आने वाले, अभी तो हमें बस इतना याद रखो कि किसके कितने Electrons होते हैं। अब देखो जब Electrons हम फिल करने जाएंगे तो सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे वन एस ऑर्बिटल में, ठीक है। तो अगर मान के चलो कि भाई हमें थर्ड फ्लोर पे जाना है तो थर्ड फ्लोर पे हम हम सुपरमैन या फिर कुछ आ, हमारे पास में पावर है, मैजिक मैजिक तो है नहीं कि सीधे हम पहुंच गए थर्ड थर्ड फ्लोर पे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्टेप वाइज चलना पड़ेगा और स्टेप वाइज चलने के लिए हमें पहले ग्राउंड फ्लोर पे जाना पड़ेगा। अब भाई वो तो आपकी मर्जी है, आप लिफ्ट से जाना चाहते हैं या फिर सीढ़ियों से, बट फिर भी हमें ग्राउंड फ्लोर पे पहले जाना पड़ेगा। ग्राउंड फ्लोर के बाद में हम फर्स्ट फ्लोर, फिर सेकेंड फ्लोर, फिर थर्ड फ्लोर पे आते हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी जो भी Electrons होंगे वो सबसे पहले किस में भराए जाएंगे, वो वन एस ऑर्बिटल में भराए जाएंगे, इसके बाद वो आएंगे टू एस ऑर्बिटल में, ठीक है। तो पहले हमने वन एस में भरा, फिर हमने टू एस में भरा, फिर हम आते हैं टू पी के तरफ।
ठीक। सो अभी हमने टू पी में और Electrons भरे। जब आप टू पी में Electrons भर लेते हैं उसके बाद में हमें जाना पड़ता है थ्री एस में। हम थ्री पी में नहीं जा सकते सीधे, हमें कहाँ जाना पड़ता है, थ्री एस में जाना पड़ता है। और फिर हम जब यहाँ आते हैं तो हम जाते हैं थ्री पी में, और थ्री पी के बाद में हम आते हैं फोर एस में, और फोर एस में आने के बाद हम सीधे जाते हैं four D electron, four D subshell में। और स्टूडेंट इसी तरीके से जो है हम Electrons को उसके orbitals में फिल करवाते जाते हैं। तो अब हमें इससे क्या समझ में आ रहा है, हमें ये समझ में आ रहा है कि पहले हमें लोअर एनर्जी शेल्स में जाना पड़ेगा, और जब हम लोअर एनर्जी शेल्स में जाएँगे, जब वो कंप्लीट हो जाएँगे तभी हम ऊपर वाले शेल पे जा सकते हैं। अभी जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था कि आपको थर्ड फ्लोर पे जाना है भाई, तो चलो एक रीजन ले लेते हैं कि आपको थर्ड फ्लोर को पे एक, अ, पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूट करने जाना है आपको, ठीक है। तो जब आप थर्ड फ्लोर पे जा रहे हो इट मीन्स क्या, पहले आपको लोअर ग्राउंड लेवल पे जो भी लोग हैं उनको देने पड़ेंगे, फिर फर्स्ट लेवल पे जो है, जब फर्स्ट लेवल के भी खत्म हो जाएँगे फिर आप जाओगे सेकेंड लेवल पे। तो इस तरीके से Electrons भी करते हैं। और ये एक छोटा सा डायग्राम है टू अंडरस्टैंड कि Electrons को किस तरीके से फिल किया जाता है। तो चलो अब हम लिखते हैं Aufbau's rule क्या कहता है या फिर Aufbau's प्रिंसिपल क्या होता है। चलो अभी हम, अ, स्टडी करते हैं। तो ये क्या कहता है, ये देखो ये क्या कहता है Aufbau's प्रिंसिपल। ये कहता है in the ground state, in the ground state of atom, atom electrons, electrons will occupy और electrons will take position, position in lower energy shell, in lower energy shell until it's, until it's filled completely, until it fills completely, electron cannot go to the higher energy state, higher energy state. चलो अभी हम समझते हैं कि हमने ये क्या लिखा हुआ है। हमने ये लिखा हुआ है in the ground state of atoms the electrons will take position in the lower energy shell until it's filled completely. Electron cannot go to the higher energy state. इसको अगर हम easy language में भी कहें तो हम कहेंगे कि lower energy orbitals, lower energy orbitals Will first filled, lower energy orbital will, will first filled completely and then only they can go to the higher energy level. Student see, जब आप Aufbau's प्रिंसिपल लिखेंगे तो ये आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। इसका एक ऐसे पर्टिकुलर स्टेटमेंट, हाँ ऐसा जरूरी नहीं कि हम बिल्कुल सेम टू सेम स्टेटमेंट ही लिखें, बट हमें सबसे पहले उस रूल को समझना है। तो रूल क्या कहता है कि भाई Electrons को जब आप फील करते हो तो कैसे फील करना है, हमें ऐसे फील करना है कि उसके जो, अ, लोअर एनर्जी orbitals है उसमें पहले इलेक्ट्रॉन जाए और उसके बाद में ही हायर एनर्जी orbitals पे इलेक्ट्रॉन जाए। समझ में आ रहा है आपको? अब देखो, अगर हम कहेंगे कि हमें कैसे, अगर मान के चलो कि हमें ये इतना बड़ा जो, अ, एनर्जी डायग्राम मैम आपने ये जो बताया है ये हमें याद नहीं रहता, इसमें तो बहुत टाइम कंज्यूम होगा, हम कैसे ड्रॉ करेंगे, टाइम तो इतना कम रहता है। तो चलो इसी के साथ में एक और रूल देखते हैं जो Aufbau's rule के अंडर ही आता है, और उस रूल के बेसिस पे आप ये डिसाइड कर पाओगे कि फोर एस या फोर पी में से कौन सा ऑर्बिटल जो है जिसकी हायर एनर्जी लेवल है और किसकी लोअर एनर्जी लेवल है। तो चलो स्टूडेंट हम स्टार्ट करते हैं। तो ये जो रूल मैं जो आपको बताने वाली हूँ, यहाँ पर मैं लिख लेती हूँ इस रूल को। ये जो रूल मैं आपको बताऊंगी उस रूल का नेम जो है जिसे कहा जाता है n+l rule. क्या कहते हैं हम इसको? n+l rule. देखो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और MCQ objective type of questions जब हम सॉल्व करेंगे उसमें हमें बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है ये। तो इसे कहा जाता है n+l rule. And student आप सभी को पता है कि भाई एन वैल्यू किसके लिए है, एन वैल्यू जो है वो है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के लिए, और ये एल वैल्यू किसके लिए है, ये है एजीमुथल क्वांटम नंबर के लिए। अगर आपको इन दोनों की भी वैल्यू कैलकुलेट करते आती है तो ये रूल आपके लिए बहुत ही इजी है। कैसे रूल है ये, चलो देखते हैं। अभी मैं यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स लिखती हूँ, फिर इस रूल को हम डिस्कस करते हैं। जैसे कि अगर हमारे पास में वन एस है, चलो वन एस से स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले इलेक्ट्रॉन वन एस में ही क्यों जाएगा? अगर हम Aufbau का प्रिंसिपल देखें तो Aufbau के प्रिंसिपल के अकॉर्डिंगली सबसे पहले ये वन एस में इसीलिए जाएगा क्योंकि इसकी लोअर एनर्जी है। तो चलो कैलकुलेट कर लेते हैं। अब ये क्या है, n+l है, तो n+l मीन्स क्या होगा, एन की वैल्यू कितनी हो गई, वन। ओके, क्यों? क्योंकि n+l rule, कौन सा रूल यूज कर रहे हैं हम, n+l, तो वो, और एस ऑर्बिटल की वैल्यू क्या होती है, जीरो, ये हमने स्टडी कर चुके हैं, इसकी वैल्यू कितनी आई है, वन। अब कंपैरिजन करते हैं हम टू एस के साथ में, टू एस, सो टू में टू ही है एन की वैल्यू, एस की वैल्यू कितनी होती है, जीरो, इसीलिए हम क्या कहते हैं यहाँ पर टू। अब ये कंपेयर करो जरा दोनों को, जब आप इन दोनों को कंपेयर करोगे तो आपको पता चलेगा कि जिसकी वैल्यू लोअर है उस, वो जिसकी वैल्यू लोअर है it means उसकी एनर्जी भी कम होगी। तो हम यहाँ पर नोट डाउन करेंगे n+l rule में। फर्स्ट हमने क्या कहा, लोअर वैल्यू, लोअर वैल्यू अगर आई तो उसमें क्या होगी, उसकी लोअर एनर्जी भी होगी, उसकी लोअर एनर्जी होगी। तो आप इजीली समझ जाओगे कि भाई इन दोनों में से पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ जाना चाहिए, पहले इलेक्ट्रॉन वन एस में जाना चाहिए और दूसरा इलेक्ट्रॉन टू एस में जाएगा। कोई पूछता है कि रीजन क्या है तो हम आराम से बता सकते हैं क्या रीजन है इसके पीछे। रीजन ये है कि भाई वन एस की एनर्जी कम है और अफबाउ क्या कहता है, अफबाउ यही कहता है कि जिसकी एनर्जी कम हो उसमें आप पहले इलेक्ट्रॉन को आप कंप्लीटली फिल कर दो। चलो अब हम कंपेयर करते हैं यहाँ पर थ्री एस और टू पी में से। चलो three S and two P, ठीक। अभी हमने एन की वैल्यू थ्री एस में कितनी आई है, थ्री। अब चलो इस इनके नीचे इनके वैल्यूज लिख लेते हैं ताकि हमें अच्छे से याद रहे, और एजिमुथल क्वांटम नंबर में हमने ये स्टडी कर चुका है। सो एस की वैल्यू कितनी होती है, एस की वैल्यू जीरो होती है, पी की वैल्यू वन होती है, डी की वैल्यू टू होती है, एफ की वैल्यू थ्री होती है। और ये मैं किसकी बात कर रही हूँ, मैं एल की बात कर रही हूँ कि एल की एल, और एल मीन्स क्या होता है, एल मीन्स होता है azimuthal quantum number, azimuthal quantum number. Okay so student चलो स्टार्ट करते हैं। अभी हमने ये लिया है थ्री। अब देखो एस की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो मैंने यहाँ जीरो रख दिया और थ्री प्लस जीरो कितना आया, थ्री आया। अब यहाँ पर देखो ये टू पी, तो यहाँ टू लिख दिया और पी की वैल्यू कितनी है, पी की वैल्यू वन, तो वन, यहाँ थ्री आ गया। अरे ये क्या हो गया, अगर दोनों की वैल्यू सेम आती है, देखो अगर दोनों की वैल्यू सेम आती है तो हम किसको मानेंगे, किसकी लोअर एनर्जी शेल है, किसका हायर एनर्जी शेल है। ये समझने के लिए हम एक और छोटा सा रूल देखेंगे और वो रूल आपको याद करना है कि if the value is same, if the value is same, if the value is coming same, जैसे हमारी वैल्यू कम आई तो हमें एन की वैल्यू देखनी पड़ेगी, वैल्यू ऑफ एन, और हम कहेंगे lower value of N will be considered. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप इन दोनों की वैल्यू अगर सेम आती है तो हम देखेंगे कि इनमें से किसकी एन की वैल्यू छोटी है, किसकी एन की वैल्यू छोटी है, इसकी एन की वैल्यू छोटी है, और इसीलिए ये क्या हुआ, इसकी लोअर एनर्जी है as compared to three S. और इसीलिए जो है यहाँ पर देखो ध्यान से, यहाँ पर टू पी में जो है पहले इलेक्ट्रॉन गए, उसके बाद में थ्री एस में गए हैं। अभी चलो अभी हम कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लेती हूँ फोर एस का एग्जाम्पल और थ्री डी का एग्जाम्पल। अब फोर एस में, फोर एस में देखो ये कितना है, फोर प्लस एस की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो ये कितना हो गया है फोर एस, तो ये फोर आ गया। अब थ्री डी, इसमें, इसमें एन की वैल्यू कितनी है थ्री, डी की वैल्यू कितनी है टू, तो ये कितना हो गया है? फाइव। तो कौन सा हायर एनर्जी है? हायर एनर्जी लेवल इसका है। और इसीलिए देखो बेटा, यहाँ पर ध्यान से देखो और समझो, यहाँ पर थ्री पी के बाद में सीधे इलेक्ट्रॉन जा रहा है फोर एस में और फोर एस के बाद में जा रहा है थ्री डी में। मतलब जब हम कंपेयर करेंगे फोर एस और थ्री डी तो हमें पता चल जाएगा कि थ्री डी orbitals जो है, ये थ्री डी orbitals की ज़्यादा एनर्जी, और ये हमने डिसाइड किस बेसिस पे किया है, हमने ये जो डिसाइड किया है वो किया है हमने n+l rule के बेसिस पे। सो स्टूडेंट आई होप आपको ये जो फर्स्ट रूल जो है ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा और ये रूल आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा जब भी हम कोई एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो भी मेरे वीडियोस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहेंगे, क्योंकि मैं जब जब भी कोई टॉपिक पढ़ाती हूँ तो बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट से, क्योंकि हायर लेवल का पढ़ने के लिए पहले हमारा बेस स्ट्रांग होना चाहिए, और इसीलिए आप वीडियोस को ध्यान से देखो। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, सबके साथ में वीडियो को शेयर और लाइक भी करना है। सो स्टूडेंट आई होप आप सभी को आज का ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you students and have a good day ahead.